नया साल लग चुका है तो सबसे पहले आपको हैप्पी न्यू ईयर। नए साल के साथ ही ब्याज दरों में यहाँ पर बढ़ोतरी की गई है और उसका फायदा आपको यहाँ पर निश्चित रूप से मिलेगा। ब्याज दरों के साथ ही इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कितना पैसा जमा कराने पर कितना रिटर्न यहाँ पर आपको मिल जाएगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं Postal Dost. तो सबसे पहले बात करते हैं एम आई एस यानी मंथली इनकम स्कीम के अंदर। तो यहाँ पर आपको 7.1% ब्याज मिलेगा। यदि आप एक लाख रुपए जमा करवाते हैं तो हर महीने आपको पाँच सौ बानवे रुपये यहाँ पर ब्याज के रूप में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर भी बढ़ोतरी की गई है। बचत खाते के अंदर पहले की तरह ही आपको चार परसेंट ब्याज मिलता रहेगा। यदि आप एक लाख रुपए लगातार अपने बचत खाते में रखते हैं तो एक साल का चार हजार रुपये ब्याज यहाँ पर बन जाता है। बात करें आरडी की, तो पाँच साल की आरडी में आपको अभी भी पाँच पॉइंट आठ परसेंट ब्याज ही मिलेगा। यदि आप एक हज़ार रुपये प्रति माह की आरडी करवाते हैं तो आपको पाँच साल बाद में उनसत्तर हज़ार छः सौ छियानवे रुपये यहाँ पर मिल जाएंगे। आरडी के अंदर ज़्यादा ब्याज चाहिए तो हमारा एक वीडियो एक्सटेंशन का आने वाला है, तो उसको आप ज़रूर देखें। सबसे ज़्यादा ब्याज मिलेगा आपको सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में, तो एस सी एस एस में आपको आठ परसेंट ब्याज मिलेगा। यदि आप एक लाख रुपए जमा करते हैं तो प्रत्येक तीन महीने से दो हज़ार ब्याज यहाँ पर आपको मिल जाएगा। बात करें एन एस सी यानी नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट की, तो यहाँ पर ब्याज को बढ़ाया गया है और सात परसेंट की ब्याज दर से आपको एक लाख रुपए जमा करवाने पर पाँच साल बाद में एक लाख चालीस हज़ार दो सौ पचपन रुपये यहाँ पर मिल जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि Post office से जुड़ी सारी इंफॉर्मेशन आपको समय पर मिल सके। बात करें एक साल की एफडी की, तो एक साल की टाइम डिपॉजिट पर आपको छह पॉइंट छह परसेंट ब्याज यहाँ पर मिलेगा और एक लाख रुपए जमा करवाने पर एक साल का छह हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये ब्याज यहाँ पर मिल जाएगा। दो साल की एफडी में आपको छह पॉइंट आठ परसेंट की ब्याज दर से एक लाख तेरह हज़ार नौ सौ पचास रुपये दो साल बाद में वापस मिल जाएंगे। इसी प्रकार से तीन साल की टाइम डिपॉजिट पर छह पॉइंट नौ परसेंट ब्याज यहाँ पर मिलेगा और एक लाख की एफडी यदि आप तीन साल के लिए करवाते हैं तो एक लाख इक्कीस हज़ार दो सौ तैंतालीस रुपये तीन साल बाद में वापस मिल जाएंगे। साथ ही बात करें पाँच साल की एफडी की, तो यहाँ पर सात परसेंट की ब्याज दर आपको मिलेगी और एक लाख रुपए जमा करवाने पर एक लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ तीस रुपये पाँच साल के बाद में आपको मिल जाएंगे। Post office में एफडी का ब्याज हर साल आपको दे दिया जाता है, यानी कि ये ब्याज आपके बचत खाते में जमा कर दिया जाएगा। आगे बात करें पीपीएफ की, तो पीपीएफ में आपको सात पॉइंट एक परसेंट के हिसाब से ब्याज दर मिलती रहेगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करें। इसी प्रकार से यदि आप केवीपी यानी किसान विकास पत्र लेना चाहते हैं तो सात पॉइंट दो परसेंट के हिसाब से आपका केवीपी दस साल के अंदर अब डबल हो जाएगा। और सबसे अंत में बात करते हैं सुकन्या समृद्धि योजना की। यदि आपने अपने बेटी के नाम से सुकन्या खाता खुलवा रखा है तो यहाँ पर आपको सात पॉइंट छह परसेंट की ब्याज दर अभी भी आपको मिलती रहेगी। Post office की सभी स्कीम के वीडियो हमारे चैनल पर एक एक करके आने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thanks for watching. नमस्कार।